दस नवंबर 2023। Assalam o Alaikum viewers, namashkar, aadab। आज के मज़ेदार वीडियो में मैं आपको अपने YouTube channel Step To The Nature पे welcome करूंगा। जैसा कि हमने पहले से ही palak और धनिया लगा दी हैं, तो हमने सोचा कि थोड़े और palak और धनिया लगा देते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि palak को हम तीन तीन डिफरेंट तरीक़ों से लगा सकते हैं। तो तीन डिफरेंट तरीके हैं जो मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हमने मिट्टी तैयार कर ली है, इसमें हमने कंपोस्ट भी डाल दिया है और गार्डन सॉइल है और उसके अंदर हमने यूरिया भी ऐड कर दिया ताकि मिट्टी को ताकत मिल जाए और जल्दी से जर्मिनेशन हो जाए। तो इस तरह से हमने तीन गमले लिए हैं, छोटे-छोटे हैं क्योंकि palak हर्ब के फॉर्म में होता है, इतना बड़ा पौधा नहीं होता है, तो उसकी इतनी बड़ी रूटिंग के लिए नहीं चाहिए होती, तो इसलिए हमने छोटे-छोटे पार्ट लिए हैं। तो अभी इसको तीन तरीक़ों से हम, अ, लगाएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करना मत भूलना और वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए palak को तीन डिफरेंट तरीक़ों से लगाकर देखते हैं। तो palak को लगाने के लिए सबसे आपको, अ, मिट्टी तैयार करनी पड़ेगी। मिट्टी में 60% हमने सॉइल लिया और 40% थोड़ा कंपोस्ट लिया है। तो मिट्टी हमने इस तरह से लेवल कर दिया है। इस तरह से लेवल करके एक पॉट भी ले लिया, आप देख सकते हैं एक पॉट है, और अब राउंड शेप्ड है और इतनी गहराई इतनी नहीं है। तो पहला तरीका ये है कि हम इसमें थोड़ी लाइनें बना देंगे, मतलब इस तरह से हम थोड़ी सी लाइनें बना देंगे इस तरह से, ताकि, अ, सॉइल के, अ, सीड टू सीड डिफरेंस होगा और हम इस तरह से लाइनें बनाकर इसके अंदर, अ, वो लगा देंगे, सीड्स लगा देंगे। तो इस तरह से हमने लाइनें बना दी हैं। तो अभी इसमें मैंने सीड्स भी लेकर आया हूँ, लोकल सीड्स हैं, पर अब, अ, हाइब्रिड नहीं है। एक होता है हमारा लोकल और एक हाइब्रिड। तो ये इसके लोकल सीड्स हैं। अभी इसको लोकल सीड्स को इसके बीच में हम रख देंगे, ऐसे ऐसे मतलब फैला देंगे हम, इसे सीड्स को फैलाकर हम इसमें, अ, लगा देंगे। तो इसी तरह से ये फर्स्ट तरीका है कि लाइनों में हमने क्या करना है, इसको फैल देना है। लाइनों में फैलने के बाद अभी इसको अच्छे से अंदर छुपा देंगे, फिर इसी तरह से हम लाइनों में लगा देंगे। अभी सीड टू सीड थोड़ी, अ, वो भी होनी चाहिए, डिस्टेंस भी होनी चाहिए ताकि आपस में सीड्स मिले भी ना। तो अभी इसको अच्छे से, अ, सीड टू सीड और, अ, लाइनों में लगाकर, अ, ऐसे फर्स्ट तरीका यही है कि हमने लाइनों में लगा। इसी, इससे क्या होगा कि हमें पता भी चल जाएगा कि हमने गोड़ी भी अच्छी करनी है और इनके मतलब ऐसे सीड टू सीड थोड़ा डिफरेंस होना चाहिए ताकि ये सीड आपस में गोल मिल ना जाए। उसी तरह से आप लाइनों में इसको लगा सकते हैं। तो ये एक तरीका था कि हमने लाइनों में इनको लगा लिया। अभी इस तरह से आप इसको लगा सकते हैं। लाइनों में लग गए हैं तो अभी इसको अच्छे से, अ, मिट्टी में छुपा देना है ताकि ये अच्छे से छुप जाए मिट्टी के अंदर। तो अभी इसको अच्छे से अंदर हाइड कर लेना है ताकि सीड टू सीड और सॉइल टू सॉइल इनकी कांटेक्ट अच्छी रहे। तो अभी इसको अच्छे से, अ, छुपा देना है।
अभी इसको अच्छे से छुपा देंगे ताकि ये सीड टू सीड और सॉइल टू सॉइल अच्छी कॉन्टेक्ट होगी। फिर अभी इसको छुपा कर फिर आपको दिखाते हैं। तो ये जी सीड्स छुप गए माशाल्लाह से हमारे सीड्स लग गए। तो दूसरा तरीका कौन सा है सीड्स को लगाने के लिए? तो दूसरा तरीका ये है कि हमने इसमें होल कर देने। तो छोटे से छोटे से होल मतलब दस से नौ से दस होल कर देंगे ताकि इसकी अच्छी growth हो जाए। तो अभी इसको अच्छे से होल कर देते हैं। तो अभी इसके अंदर हमने सीड्स लगा देने और सीड्स इसी तरह से आप, इस तरह से क्या होगा कि बहुत से प्लांट्स निकल जाएंगे तो हमें हार्वेस्टिंग करने में बहुत आसानी होगी। तो एक ही सीड्स इधर लगा देंगे तो फिर ज़्यादा से ज़्यादा हमें मिल जाएगी, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा हार्वेस्टिंग हो सकती है। इसी तरह से हमने इसमें लगा दिए हैं। इसी तरह तरह से आप इसमें लगाकर अभी इसको अंदर छुपा देंगे ताकि ये इसका सॉइल के साथ अच्छा कांटेक्ट बन जाए। तो अभी इसको अच्छे से छुपा देंगे। अभी इसको इसी तरह से हम छुपा कर, ये दूसरा मेथड था जो मैंने आपको दूसरा तरीका भी हमने कर दिया।
ये
अभी तीसरा तरीका क्या है कि तीसरा तरीका ये है कि इनको बस फैला देना है चारों तरफ। अब ये लोकल तरीका है जो सब अप्लाई करते हैं। तो ये थर्ड वे है जो palak को लगाने के लिए। तो अब इसको फैला दीजिए, फिर इसको अंदर सॉइल में छुपा दीजिए। तो ये तीसरा तरीका है palak को लगाने के लिए। तो ये तीन डिफरेंट वे थे जो मैंने आपको बताया। ऐसी मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करना मत भूलना, और वीडियो अच्छी लगती है, कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो ये तीसरा वे था जो मैंने आपको बताया। तो ये तीन डिफरेंट वे थे जो मैंने आपको बताया palak को लगाने के लिए। तो इसको अच्छे से छुपा देते हैं, फिर इनके ऊपर पानी दे देंगे। तो जी तीनों तरीके ने हमने अप्लाई कर दी हैं। तो अभी इसको टाइम जाता है पानी देने का, तो अभी इसको अच्छे से शावर की मदद से पानी देंगे, ना ही थ्रो करेंगे ताकि सीड्स अपने जगह से ना हिल पाएँ। तो इसको शावर की मदद से पानी दे देंगे। तो अभी इसको ये तीन तरीके थे जो मैंने आपको बताया palak को लगाने के लिए। तो कुछ भी अच्छा लगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर देना हमारे asteptothenature के चैनल को। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़, Assalam o Alaikum.